नौरात्र यानी नौराते इन नौरातों और दस दिनों के दोरान शक्ति स्वरूपा देवी के नौर रूपों की पूजा की जाती है। दसमा दिन तशहरा के नाम से प्रसिद है। नौरात्र वर्ष में चार बार आता है। पोश नवरात्र चैत्र नवरात्र आशाड़ नवरात्र और अश्वनी नवरात्र नवरात्र प्रतिपदा से नोमी तक मनाया जाता है। नौरात्र के नौ रातों में तीन देवियों महालक्षमी, महासरस्वती और दुरगा के नौ स्वरूपों की पूजा होती है जिने नौ दुरगा कहते हैं। इन नौ रातों और दस दिनों के दौरान शक्ति स्वरूपा देवी के नौ रूपों की पूजा होती है। दुर्गा का मतलब जीवन के दुख को हटाने वाली अर्थात दुर्गा दुर्गति नाशनी समस्त कश्टों से छुटकारा दिलाने वाली देवी मा दुर्गा सुरूपा नवदुर्गा यानि मादुर्गा के नव रूप इन नव रूपों में नव उशदियां भी विराचती हैं माअम्बे के ये नव रूप जो समस्त रोगों से बचा कर जगत का कल्यान करते हैं नवदुर्गा की नव औशदी सोरूपों को सबसे पहले मारकंडी चिकत्सा पद्धधी के रूप में दर्शाया गया और चिकत्सा प्रणाली के इस रहसी को ब्रंभाजी के द्वारा उपदेश में दुर्गा कवच कहा गया ऐसा माना जाता है कि ये औशदीया समस्त प्राणियों के रोगों को हरने वाली और उनसे बचा रखने के लिए एक कवच का निर्मान करती हैं इसलिए इसे दुर्गा कवच कहा गया इनके प्रियोग से मनुष्य अकाल म्रिद्धु से बचकर लंभी आयू जीता है तो आईए नो अशदियां जिन्हें नो दुर्गा के रूप में जाना गया हम उनकी बात करेंगे सबसे पहले प्रथम दिंकी देवी मा शैल पुत्री के बारे में प्रथम शैल पुत्री यानी हरना नोदुरुगा का प्रथम रूप शैल पुत्री माना गया है। कई प्रकार की समस्याओं में काम आने वाली आउशदी हरन हिमावती है जो देवी शैल पुत्री का ही एक रूप है। ये आयुर्वेद की प्रधान आउशदी है जो साथ प्रकार की होती है। इसमें हरीतिका यानि हरी भै को हरने वाली है, पथया जो हित करने वाली है, काइस्थ जो शरीर को यानि काया को बनाए रखने वाली है, और अम्रिता जो अम्रित के समान है, हेमवती अर्थात हेमाले पर निवास करने वाली, चेत की अर्थात चित को प्रसन्न करने वाली, दूसरे दिन की देवी ब्रह्मचारणी के बारे में और बताएंगे आपको क्या है देवी ब्रह्मचारणी के और शदिय गुणू। देवी मा की गृपए आप पर सदयों बनी रहे जै मादूर के